Hello friends, welcome to your Adda classes. स्वागत है आपका इस चैनल पे। आज इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश राज्य के जो प्रमुख मेले हैं या पर्व हैं ज़िला वाइज जो है उसको हम देखेंगे। तो कुछ सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो ये देख लेते हैं कि उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में सबसे ज़्यादा मेले लगते हैं। तो वो ज़िले का नाम है मथुरा। ठीक है, मथुरा में जो है छियालीस जो हैं वो छियासी, ठीक है, सबसे ज़्यादा मेले लगते हैं। और फिर कानपुर, कानपुर में मेले लगते हैं अस्सी। और सबसे कम जिस ज़िले में मेले लगते हैं वो है पीलीभीत। पीलीभीत में सबसे कम मेले लगते हैं। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे लगते हैं? मथुरा में लगते हैं। यहाँ पे हम मेलों के बारे में ही बात करेंगे। तो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट जो मेला है वो वो देखते हैं हम लोग, उसका नाम है ददरी मेला। ठीक है, ये आप देख रहे हैं बलिया एकदम पूर्व में। तो ददरी पशु मेला ये कहाँ लगता है? ये बिहार में लगता है, वो बलिया में लगता है। और दूसरा जो सबसे प्रमुख मेला है, पशु मेला है जिसे बोलते हैं, ये है आगरा में। ठीक है, आगरा देख रहे हैं आप, ये ग्रीन कलर का जो है, तो आगरा में है। इस मेले का नाम है बटुश्वर। ठीक है, बटेश्वर, बटेश्वर पशु मेला, ये है सबसे प्रमुख मेलों में से एक है पशु मेला। अब अगला मेला देखते हैं। अगला मेला है नौचंदी मेला, बहुत फेमस है। ये कहाँ लगता है? ये लगता है मेरठ में। ठीक है, नौचंदी कहाँ लगता है ये नौचंदी मेला? ये लगता है मेरठ में। ठीक है, मेरठ में लगता है। एक और फेमस है मेला हापुड़ में। हापुड़ जहाँ का गुड़ बहुत फेमस है, उसे बोलते हैं गढ़मुक्तेश्वर का मेला। गढ़ मुक्तेश्वर, गढ़ मुक्तेश्वर का मेला ये कहाँ लगता है? हापुड़ ज़िले में लगता है, हापुड़ ज़िले में लगता है। ठीक है, मथुरा में एक बहुत फेमस जो है मेला लगता है, उसका देखते हैं नाम हम लोग। <clears throat> उसका नाम है हरिदास जयंती। ठीक है, हरिदास जयंती के नाम पे जो है यहाँ पे मेले का आयोजन किया जाता है जो काफ़ी फेमस है। तो ये मथुरा ज़िला से संबंधित है। फतेहपुर सीकरी भी जो है इसी में आ जाता है। अब उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं।
अगला जो है हमारा वो है सैयद सलार मेला, ठीक है, सैयद सलार मेला, तो ये लगता है बहराइच में, ये पेपर में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। सैयद सलार मेला कहाँ लगता है, किस ज़िले में? ये लगता है बहराइच में। सैयद सलार मेला कहाँ लगता है? बहराइच में लगता है। एक मुंडिया मेला है, ठीक है, क्या नाम है? मुंडिया मेला, ठीक है, मुंडिया मेला। तो ये कहाँ पे होता है? ये होता है मथुरा में। मुंडिया मेला कहाँ पर होता है? मथुरा वृंदावन जो है, वृंदावन जो कृष्ण नगरी है, वहाँ पर ये मनाया जाता है। बलरामपुर ज़िला जो है एक मेले के लिए काफ़ी फेमस है, जिसे बोलते हैं देवी पाटन मेला। क्या बोलते हैं इसे? देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, ये कहाँ पर आयोजित किया जाता है? बलरामपुर ज़िले में आयोजित किया जाता है। <clears throat> ये आप रामपुर देख रहे हैं, ठीक है। रामपुर में एक मेला लगता है जिसका नाम है फाल्गुन मेला। क्या नाम है? फाल्गुन, जो मंथ है उसी के नाम पे है ये मेला, फाल्गुन मेला। ये कहाँ लगता है? बलरामपुर में लगता है। आगे हम लोग देखते हैं, आगे आप ये देख रहे हैं, ये है बांदा, ठीक है, बांदा जिला। बांदा जिला में जो है कालिंजर मेला लगता है। कौन सा मेला लगता है यहाँ पर? यहाँ पे जो मेला लगता है उसका नाम है कालिंजर। देखिए हम लोग ये मैप में क्यों कर रहे हैं मेला वगैरह, इससे क्या होगा, आपको ज़िले की लोकेशन भी क्लियर हो जाएगी और आपका मैप भी तैयार हो जाएगा और आसानी से आपको इन मेलों के नाम याद हो जाएंगे, क्योंकि UP special वगैरह में ये क्वेश्चन जो है बहुत सीरियस तरीके से पूछे जाते हैं, या तो आपको आ रहा होता है या तो नहीं आ रहा होता है, ठीक है। आगरा में एक और फेमस मेला लगता है जिसे बोलते हैं कैलाश मेला। क्या बोलते हैं इसको? कैलाश मेला। आगरा में दो मेले हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। बटेश्वर पशु मेला तो वहाँ पर लगता ही है, और क्या लगता है? कैलाश मेला भी लगता है। वाराणसी, ये तो बहुत फेमस जगह है, और वाराणसी में तो तेलों जो मेला है उनकी तो भरमार रहती है। यहाँ पर जो है एक मेला लगता है जिसे बोलते हैं नककटैया। क्या बोलते हैं इसे? नक कटैया मेला। नककटैया मेला ये कहाँ पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है वाराणसी में, ठीक है, वाराणसी में। यहाँ पे एक और बहुत फेमस मेला है जो एटा ज़िला में लगता है। एटा ज़िला में कासगंज है, ठीक है, कासगंज है एटा ज़िले में। तो वहाँ पर जो है कासगंज में जो है एक मेला मनाया जाता है जिसे बोलते हैं सोरो मेला। क्या बोलते हैं? सोरो मेला। ठीक है, ये किस ज़िले में मनाया जाता है? एटा के कासगंज में मनाया जाता है ये। अब उसके बाद जो है यहाँ पर अगला जो है हमारा त्यौहार वो है खीरी में जो है मनाया जाता है, लखीमपुर खीरी। ये यहाँ पर जो ये त्यौहार वो मेला जो सेलिब्रेट किया जाता है इसे बोलते हैं गोला गोरखनाथ। ठीक है, गोला गोरखनाथ क्या है ये? गोला गोरखनाथ मेला। ठीक है, और लास्ट जो है हमारा लास्ट है अंबेडकर नगर से संबंधित। ठीक है, अंबेडकर नगर में जो मनाया जाता है गोविंद साहिब मेला मनाया जाता है। ठीक है, गोविंद साहब मेला कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अंबेडकर नगर में। तो आई होप कि आपको ये सारे मेले क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी करके रख लीजिए रिवीजन करने के लिए। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो thank you, thank you for watching the video.